Cryptocurrency bitcoin के लिए एक बहुत बड़ा दिन आज रात साढ़े ग्यारह बजे इंडियन टाइम यूएस में फेडरल रिजर्व FOMC की मीटिंग होने वाली है, जिस मीटिंग में इंटरेस्ट रेट कितना हाइक होगा वो डिसाइड किया जाएगा। वो रिजल्ट आने के बाद bitcoin के प्राइस में, ओवरऑल crypto मार्केट के प्राइसेस में यहां पे बहुत बड़ा उछाल या बहुत बड़ा डंप आ सकता है। उसके बारे में आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। क्या रिजल्ट आना चाहिए जिससे पंप आ सके, क्या रिजल्ट आना चाहिए जिससे डंप आ सके, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। अगर वो चीज पता चल गई, जैसे ही रिजल्ट पता चलता है उस हिसाब से अगर हम ट्रेड लेते हैं एक अच्छा खासा प्रॉफिट बुक कर पाए। तो आज का वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल रहने वाला है। पूरा वीडियो देखिए, सारी चीजों को समझिए। bitcoin का टीए देखेंगे। अगर हर रोज मैं यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता हूँ, नॉलेज शेयर करता हूँ, अगर आपको पसंद आती है डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए, मेरा मोटिवेशन यहाँ पे बढ़ता है। और अगर आप नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। Hey guys, I am Keyur, you are watching Crypto King YouTube channel. चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली चीज, फेडरल रिजर्व FOMC की आज रात साढ़े ग्यारह बजे इंडियन टाइम को जो मीटिंग होने वाली है उसमें यहां पे दो ऑप्शंस बच जाते हैं। दो ऑप्शंस कौन से, या तो FOMC मीटिंग में इंटरेस्ट जो रेट हाइक होने वाला है या तो वो 75 बेसिस पॉइंट हो या तो 100 बेसिस पॉइंट हो। अब ये कौन डिसाइड करेगा? FOMC मीटिंग में यहां पे डिसाइड होगा, जो हमें यहां पे रात को साढ़े ग्यारह बजे पता चलेगा। अगर यहां पे अब सब लोग क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, 85% ऑफ द पीपल, 85% लोग यहां पे एक्सपेक्ट कर रहे हैं इंटरेस्ट रेट यहां पे 75 बेसिस पॉइंट हाइक हो। सारे लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं 75 बेसिस पॉइंट हाइक हो। अगर 75 बेसिस पॉइंट ही हाइक होता है, वो चीज in a short term market के लिए पॉजिटिव होगी, बिकॉज हमने जो एक्सपेक्ट किया वो चीज हमें मिल गई। बट अगर इंटरेस्ट रेट ज्यादा हाइक होता है, हमारा एक्सपेक्टेशन 75 है, अगर इंटरेस्ट रेट यहां पे 100 बेसिस पॉइंट हाइक होता है तब वो चीज in a short term market के लिए यहां पे बेरिश होगी। अब यहां पे एक चीज आपको समझनी है, ये इंटरेस्ट रेट क्यों हाइक होता है आपको पता होगा। कुछ दिन पहले इन्फ्लेशन का डेटा आया था। इन्फ्लेशन का डेटा हम सबने सा, सारे लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि इन्फ्लेशन जो रेट आएगा वो 8.1% होगा, बट एक्चुअल में क्या आया 8.3। इन्फ्लेशन का मतलब महंगाई, राइट? इतनी महंगाई बढ़ रही है। हमने एक्सपेक्ट किया था कि इन्फ्लेशन रेट 8.1% आएगा, बट 8.3% आया। उसकी वजह से यहां पे मार्केट में पैनिक हुआ। उसकी वजह से मार्केट में यहां पे लोगों के एक्सपेक्टेशन से इन्फ्लेशन ज्यादा आया, मार्केट डंप हुई। तो अब आज जो FOMC की मीटिंग है जहां पे इंटरेस्ट रेट डिसाइड किया जाता है, अगर इन्फ्लेशन बढ़ता है, महंगाई बढ़ती है, तो लोग जो लोन लेते हैं, कंपनीज जो लोन लेती है, उनको यहां पे ज्यादा इंटरेस्ट सरकार को भरना पड़ता है। इस चीज को ध्यान रखिए।
इन्फ्लेशन बढ़ा, गवर्नमेंट इंटरेस्ट रेट को, FOMC इंटरेस्ट रेट को बढ़ाती है, राइट। अगर इंटरेस्ट रेट यहां पे बढ़ता है, लोग crypto मार्केट हो, स्टॉक मार्केट हो, ऐसे वोलेटाइल मार्केट से अपना पैसा निकाल लेते हैं, जिसकी वजह से यहां पे मार्केट में पैनिक क्रिएट होता है, मार्केट में डंप देखने मिलता है। दो चीजों का ध्यान रखना है, 75 बेसिस पॉइंट, 100 बेसिस पॉइंट। क्या रिजल्ट आता है, डायरेक्टली टेलीग्राम चैनल जो है Crypto King Keyur, link description pin comment में मिल जाएगी। यहां पे जैसे ही साढ़े ग्यारह बजे रिजल्ट आएगा, डायरेक्टली मैं यहां पे आपके साथ शेयर कर दूंगा। 75 आए हम क्या करेंगे, लॉन्ग करेंगे। अगर 100 आया हम क्या करेंगे, शॉर्ट करेंगे। बट वो मैं depending on the market condition and situation Telegram पे आपके साथ शेयर करूंगा, बिकॉज साढ़े ग्यारह काफी लेट होगा, राइट। टेक्निकल एनालिसिस में क्या देखने मिल रहा है bitcoin के लिए, ये जो जोन है, मैंने यहां पे एक रेक्टेंगल मार्क किया है, this is acting as a very important support zone. कहां पे आ रहा है आप देख सकते हो क्लियरली 18,800 डॉलर से लेके 18,200 डॉलर, राइट। ये वाला जो रेंज है ना, दिस रेंज, यहां पे काफी सारे बायर्स बैठे हुए हैं। बिकॉज ऑफ दिस यहां पे आपने पहले भी देखा acting as a very important support, here also it was acting as a very important support, here also it was acting as a very important support. अगर यहां पे bitcoin का प्राइस 18,000 डेली कैंडल 18,200 डॉलर से नीचे ब्रेक करे, 18,200 डॉलर्स को एज ए रेजिस्टेंस टेस्ट करे, वहां से अगर ब्रेक डाउन होता है, ये कब होगा, अगर यहाँ पे interest rate 100 basis point hike हुआ ना, तो ये चीज हो सकती है, bitcoin का प्राइस यहाँ पे नीचे जा सकता है। बट अगर यहाँ पे 75 बेसिस पॉइंट अगर इंटरेस्ट रेट हाइक होता है, थोड़ा सा in short term it will be bullish, तो यहां से हमें एक पंप देखने मिल सकता है, राइट। इस चीज का आपको ध्यान रखना है, जैसे ही अपडेट आती है मैं आपके साथ शेयर करूंगा। बाकी अगर शॉर्ट टर्म में आप देखने जाओ, शॉर्ट टर्म में यहां पे एक रेजिस्टेंस बन जाता है 19,400 डॉलर्स, उससे ऊपर एक रेजिस्टेंस है 20,100 डॉलर्स। मेजर जो सपोर्ट है 18,500 डॉलर्स के आसपास आ रहा है, राइट। तो ये जो चार्ट है, सपोर्ट रेजिस्टेंस वाला चार्ट, फिबोनाची लेवल वाला चार्ट, ये मैं आपके साथ शेयर करूंगा कहां पे, टेलीग्राम चैनल पे, राइट। बाकी मैंने ट्विटर पे, हमारा ट्विटर अकाउंट भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मैंने आपके साथ पोल किया है, आपको क्या लगता है what will be the interest rate hike in FOMC today. Comment section में डेफिनेटली आप मुझे बताइए आपको क्या लगता है आज जो FOMC मीटिंग होगी इंटरेस्ट रेट हाइक किया जाएगा, आपको क्या लगता है क्या 75 basis point interest rate hike होगा या फिर 100 बेसिस पॉइंट होगा। डेफिनेटली मैं आपके आंसर का वेट करूंगा in the comment section below. बाकी आई होप आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आज का वीडियो पसंद आया है डेफिनेटली वीडियो को एक लाइक कीजिए, मेरा मोटिवेशन यहाँ पे बढ़ता है। शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइब के बाजू में आपको बेल आइकन भी मिल जाता है, वो भी प्रेस कर दीजिए। चलिए दोस्तों इसी के साथ आज का वीडियो खत्म करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Stay safe, stay healthy, thank you, जय हिंद।